हर्याली ओडे, पहाडियों के बीच बहने वाली नदियां एबं उनकी प्राकितिक सुन्दरता इसी परचे की मोहताज नहीं है नदियों की कलकल धुनी, उनकी सुक्ष जल पर पढ़ती सूरी की प्रकास की स्वनिम आभा और सीतल हबाओं की जोकी इसे आकरसित नहीं करते इस्ट जैंतिया हिल्स के सोनापुर में जोवई और सिल्चर मार्क के बीच बहने वाली यह नदियां अधिकांस बर्सा आस्रित और मौसमी है परन्तु बर्सा के मौसम में यह पूरे उफान पर रहती है मन को तरो ताजा करने वाला यह निर्मल कलकल करता जल मानों संगीत की ताने छेड़ता है कि किनारे के उपरी भाग पर बना माम दुर्गा का मंदिर लोगों की आस्था का केंद्र है यहां का मनौरम द्रस से सदेव ही पर्यटोकों को आकरसित करता रहा है इस नदी का सबसे बड़ा आकर्शन है पालुखा की दोनों किनारों को जोडने वाला पुल जो अपने आप में कुछ तक नेका स्थर बोत्तम उधारंगी है बेमिसाल मजबूती वाले इस पुल पर हर समय बहाना का आवा गमन बना ही रहता है और तलब है कि इसमें कहीं कोई पिलर या सहारा नहीं ही और यही कारण है कि यह पुल सोनापुर की प्राकितिक सुन्दर्ता को और अधिक रोमालचित बनाता है रियल इंडिया का यह वीडियो कि यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक एब हम शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियो लेकर आती रहूँ तो फिर मिलेंगे इसी नाए टॉपिक के साथ और तब तक के लिए जैहिंगे झाल झाल